किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों, आप सभी अच्छे से मेहनत करते हैं, अपनी गेहूं की फसल में सही समय पर खाद डालते हैं, सही समय पर पानी देते हैं, फिर भी अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन नहीं निकाल पाते। किसान भाइयों, आप फिर भी नॉर्मली 20 से 22 कुंटल तक ही आप अपने गेहूं की फसल का उत्पादन निकाल पाते हैं। आखिर उत्पादन ज़्यादा कैसे निकाले? 28, 30, 32 कुंटल तक अपनी गेहूं का जो उत्पादन है वह कैसे निकाले? क्या कारण है जिस कारण से आप अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन नहीं ले पाते? इसका एक मुख्य कारण यह हो सकता है किसान भाइयों कि आप अपने खेत में सही तरीके से खाद का इस्तेमाल नहीं करते हैं। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपको खाद का इस्तेमाल कैसे करना है और किस समय पर करना है जिससे कि आप अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन ले सके। तो किसान भाइयों, वीडियो को पूरा देखेगा तभी आप एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे। साथ ही यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। किसान भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी गेहूं की फसल कितने दिन की हो गई है या फिर आपने बुआई की है या फिर नहीं की है, जिससे कि आपके अनुसार ही हम अपनी आने वाली वीडियो को बना सके, जिससे कि सभी किसान भाइयों को गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन मिल सके। तो किसान भाइयों, शुरू करते हैं इस वीडियो के बारे में। भी आप किसी दुकानदार के पास कोई खाद खरीदने जाती है तो दुकानदार खुद ही कहता है कि भाई ये नया प्रोडक्ट आया है, आप इसे डाल दीजिए अपने खेत में, आपके गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन मिलेगा। लेकिन किसान भाइयों, यदि आप थोड़े बहुत हिचकिचाते हैं तो दुकानदार एकदम बोलता है कि छोड़ इसे मत डाल, तू एक नया प्रोडक्ट है इससे भी अच्छा उसे डाल दे। और किसान भाई क्या करते हैं कि दुकानदार की बातों पर विश्वास कर लेते हैं और उसी प्रोडक्ट को ला करके अपने खेत में डाल देते हैं, जिस वजह से उनका जो उत्पादन है वह तो कम निकलता है, लेकिन जो उनकी लागत है वह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। किसान भाइयों, लागत भी लगा दी, मेहनत भी कर ली, फिर भी बेचारे को, किसान को, गरीब किसान को एक अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाता। किसान भाइयों, बहुत दुख की बात है कि दुकानदार ऐसे लूटते हैं, लेकिन फिर भी वे ऐसा नहीं करते कि बेचारे किसान की मदद की जाए, किसान को अच्छे से उनकी फसल से एक अच्छा उत्पादन दिला दिया जाए। कुछ किसान भाई तो नॉलेज होती है किसान भाइयों को कि अच्छे से खाद का इस्तेमाल करते हैं, सही समय पर खाद का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ किसान भाई ऐसे होते हैं कि बेचारे जो भी दुकानदार से खाद खरीदेंगे वे खेत में डाल देंगे और अपनी गेहूं की फसल से जो भी उत्पादन निकलेगा उसमें खुश हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, आप ये गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आप किसी भी दुकानदार के बहकावे में मत आइए। आपको खुद देखना है कि आपको अपनी गेहूं की फसल में कौन से खाद का इस्तेमाल करना है। किसान भाइयों, आपकी गेहूं की फसल में केवल पांच मुख्य पोषक तत्व ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं: नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर और जिंक। इन सभी पांचों को आपको अपनी गेहूं की फसल में अच्छे से डालना है और सही समय पर डालना है। यदि इन पांचों को आप सही समय पर डालते हैं तो आप अपनी गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाइयों, दुकानदार क्या करते हैं कि वे एक आपको कॉम्बो पैक दे देते हैं, उसमें बहुत कम कम मात्रा में सभी माइक्रोन्यूट्रन होते हैं।
सभी माइक्रो न्यूट्रिएंट तो उसमें होते हैं, लेकिन उनकी मात्रा इतनी कम होती है कि हमारे गेहूं की फसल को वे माइक्रो न्यूट्रिएंट पर्याप्त मात्रा में मिल ही नहीं पाते। आपको सल्फर मिल जाएगा, जिंक मिल जाएगा, कैल्शियम मिल जाएगा, मैग्नीशियम मिल जाएगा, बोरोन मिल जाएगा, लेकिन किसान भाइयों वे सभी इतनी कम कम मात्रा में होते हैं कि आपकी गेहूं की फसल के लिए वह खाद पर्याप्त नहीं होते हैं। इसलिए आपको जब भी खाद का इस्तेमाल करना है, आप सल्फर अलग से लीजिए, जिंक को अलग से लीजिए, कैल्शियम को अलग से लीजिए। जिस खाद का भी इस्तेमाल करते हैं तो आप अलग अलग लीजिए और सभी को मिक्स करके अपने हाथों से, तभी तो आपको पता चलेगा कि आखिर इसमें है क्या क्या। किसान भाइयों, पैकेट आते हैं, पैकेट में पता नहीं कौन सी कंपनी क्या बना रही है, कौन सी कंपनी उसमें कोई नकली खाद मिला रही है। इसलिए आप अपने हाथों से कॉम्बो पैक तैयार कीजिए, अलग से सल्फर लीजिए, अलग से जिंक लीजिए, अलग से यूरिया लीजिए, अलग से डीएपी लीजिए और तब जाके आप अपने खेत में उस खाद का इस्तेमाल कीजिए। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी जो गेहूं का उत्पादन है वह बहुत ही अच्छा निकलेगा। किसान भाइयों, इस तरीके से यदि आप खाद का इस्तेमाल करते हैं तो आप निश्चित तौर पर अपनी गेहूं की फसल से एक बहुत ही शानदार उत्पादन निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, इसके अलावा एक बात और आती है कि किसान भाइयों को अपने गेहूं की फसल में खाद का इस्तेमाल कब करना चाहिए। सुबह के समय पर कुछ किसान भाई खाद का इस्तेमाल करते हैं, कुछ दोपहर में कर देते हैं और कुछ शाम को करते हैं। तो तीनों में से जो सबसे सही समय है वह है शाम का समय। आपको हमेशा ओस पड़ने से पहले शाम के समय ही अपनी गेहूं की फसल में खाद का इस्तेमाल करना है। आपको दिन में, दोपहर में या सुबह को आपको अपने गेहूं की फसल में कभी भी खाद का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि यदि आप सुबह या फिर दोपहर में अपनी गेहूं की फसल में खाद का इस्तेमाल करते हैं तो वह धूप में वाष्पीकरण हो जाता है और वह आपकी फसल को पूरा नहीं मिल पाता। इसलिए आप हमेशा शाम के समय ही यदि खाद का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है कि रात को ओस पड़नी शुरू हो जाती है और ओस पड़ने के कारण वह आपकी फसल को लगना शुरू हो जाता है और उसका वाष्पीकरण भी नहीं हो पाता। इसलिए वह संपूर्ण तरीके से आपकी जो फसल है उसको मिल जाता है। किसान भाइयों, और खाद का इस्तेमाल करने के बाद आप अगले दिन सुबह ही सिंचाई कर दीजिए या फिर सिंचाई करने के तीन से चार दिन बाद भी आप अपनी गेहूं की फसल में खाद का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमेशा आपको चाहे सिंचाई करने से पहले करें या फिर सिंचाई करने के बाद करें, हमेशा आपको शाम के समय ही खाद का इस्तेमाल करना है। किसान भाइयों, यदि आप इन सभी तरीके से खाद का इस्तेमाल करते हैं, सही समय पर करते हैं, तो निश्चित तौर पर आप हर साल के मुकाबले में इस साल अपनी गेहूं की फसल से एक शानदार उत्पादन ले पाएंगे। तो किसान भाइयों, यदि हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि सभी किसान भाई अपनी गेहूं की फसल से एक बहुत ज़्यादा उत्पादन ले सके। तो किसान भाइयों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।